वर्धा जिले के समुद्रपुर के पास आजदा शिवार में nagpur हैदराबाद राष्ट्रीय महामार्ग संख्या 44 पर हैदराबाद से nagpur जा रही एक चलती कार में आजदा शिवारा में अचानक आग लग गई। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची जाम हाईवे पुलिस ने तुरंत चालक को बाहर निकाला और कार में रखे नकदी व सोने के जेवरात को बचाने में सफल रहे। सौभाग्य से कोई जनहानि नहीं हुई। मिली जानकारी के मुताबिक M H thirty one E U तीन तीन नौ पाँच चलती कार में आग लगी थी। तब पुलिसकर्मियों ने तुरंत दौड़कर चालक सहित कार में रखा सामान बाहर निकाला। कार चालक जगदीश खुशाल वानखेड़े उम्र छिहत्तर वर्ष निवासी घटना के वक्त रामदासपेट nagpur अकेले ही हैदराबाद से घर जा रहे थे। इस कार के एक सूटकेस में तीन लाख रुपए नकद और सोने के आभूषण रखे हुए थे। पुलिस ने तुरंत दमकल को बुलाकर आग पर काबू पाया। इसमें कार जलकर राख हो गई और कार को हटाकर यातायात सुचारू किया गया। जाम हाईवे के पुलिस उपनिरीक्षक दिलीप थाटे, सहायक उपनिरीक्षक गजानन राउत, सुनील श्रीनाथ, अशोक भोगे, प्रदीप डोंगरे व दीपक जाधव हाईवे नंबर 44 पर सोनेगांव में ट्रेलर दुर्घटनाग्रस्त होने की सूचना पर मौके पर गए थे। ट्रेलर को साइड में करते हुए लौटते समय जैसे ही उन्हें घटना की जानकारी हुई, सभी ने मौके पर पहुंचकर स्थिति को संभाला। वहीं समुद्रपुर पुलिस कर्मियों व चालकों एवं लोगों ने सहयोग किया। INBCN NEWS के लिए हिंगनघाट से रवि यनोरकर की रिपोर्ट।